Hello Guys, Welcome to my channel Let's Study with Pretty Ideas अज का जो टॉपिक है, हम उसमें पढ़ेंगे Unit 1st का Chapter 2, 3 Pigs Class 4 Book NCRT Subject English का Exercise यानि की NCRT Book Solutions तो चली देख लेते हैं First है हमारा Reading is Fun How many Pigs were there? First question जो हमारी बुक से आता है वो यह है, कि वो यह पूछ रहा है कि How many Pigs were there? यानि की इस स्टोरी में कितने सुवर थे? तो बतेगे कितने सुवर थे? हाँची, बिल्कुल सही कहा आप लोगों ने अंसर है, there were 3 pigs यानि की वहाँ पर 3 सुवर थे दूसरे सबाल What did the big wolf say to the pigs जो वो बड़ा भेडिया था? उसने क्या कहा उन सुवरों से? आंसर है, the big wolf said उस बड़े से भेडिये ने बोला to the pigs pigs say that he would blow away their houses कि वो उनके घर को उड़ा देगा Next, देखते हैं Reading is talk Question first Was the wolf good or bad? जो बेडिया था, वो अच्छा था या बुरा था? आंसर है, the wolf was bad जो बेडिया था, वो बुरा था Question number second What is your house made up of? आपका घर किस से बना है? आंसर है, दोस्तों मेरा घर इटों से बना है इसले मैंने हैं लिखा है My house is made up of bricks आपका घर जिस भी चीज से बना हो आप वो लिखेंगे चलिए, आगे देख लेता है Let's share Who is good? कौन अच्छा था? आंसर है, the pig is good जुसूर थे, वो अच्छे थे Second question Who is bad? कौन? बुरा था? आंसर है, the wolf is bad जो बेडिया था, वो बुरा था वाव, यह तो कुछ interesting सा लग रहा है चलिए, देख लेते हैं, हमें इसमें क्या करना है Join the dots हमें इसमें क्या करना है हमें dots को joint करना है यानि कि इसे हमार लिखा हुआ है 1 तो हमें 1 से 2 को इस तरीके से ऐसे हमें जोइन करना है मेरे ही थोड़े तीरा राइन हो गया आप बिल्कुल से कीचेंगे, बिल्कुल पॉफेक्ट होगा तो से 3 को 3 से 4 को 4 से अब चलिएंगे इस तरीके से 5 पे 5 से 6 पे 6 से 7 से 7 से 8 8 से 9 9 से 10 9 10 10 10 11 15 15 15 16 17 17 18 20 20 21 21 21 21 22 जंगल अनिमल्स मेरे दोग के रहते हैं। जो की जंगलों में रहते हैं, यहीं की वन में रहते हैं तो हमें क्या करना हैं, in this picture, has the animal reached their home यह सारे इधर उदर आ गए हैं, आपको line draw करते हुए, इनके घर तक पहुचाना है तो चलिए स्टार्ट करते हैं, आपने buffalo से, बताइए बच्चो, buffalo कहां रहते हैं हाँची, buffalo इंसानों के निग्रारी में रहते हैं, इसलिए वो कहां रहेगा फार्म में बियर, यहीं की भालू, भालू को तो भाया इंसान पाली नहीं सकते और वो पानी में तो रहता नहीं है, इसलिए वो कहां रहेगा वो रहेगा हमारे जंगल में घोड़ा, इनकी horse, horse का पहली कर रखा है, तो हम आते हैं hen पे hen, इनकी मुर्गी, देखा है, मुर्गियों को इंसान पालते हैं, इसलिए यह आजाएगा हमारे farm में dog, dogs को भी इनसान पालते हैं, इसलिए वो भी आएगा हमारे farm में crocodile, crocodile को तो इनसान पालते हैं, फार्म में नहीं रहते हैं, वो कहां रहते हैं, water bodies में रहते हैं इसलिए हम उनको मैच कर देते हैं, उनकी water bodies के साथ फ्रॉग, वो भी वाटर में रहते हैं, तो इसलिए उनको भी मैच कर दिता है, वाटर बॉडिज के साथ, काव, काव को इनसान पालते हैं, इट मीज फार्म अनिमल, मंकी, और इसी बात है जंगल में, क्योंकि हो, इनसान तो पालते नहीं हैं, राइनसौर, वो भी कहां रहते हैं, या तो वाटर बॉडिज में, या तो जंगल में, तो बेसिकली वो जंगल में रहते हैं, जिराफ, जंगल, तो इस तरीके से हमारे सारी हो गई, कम्प्लीट, तो चलिए आगे क्या करना है, वाओ, आगे हमारा चाप्टर फिनिश, तो थैंक यू, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, तो प्लीज लाइक, सस्क्राइब, कमेंट जरूर करें,